भाई ये देखिए, आएगा बहुत ज़बरदस्त वाला मुंह में पानी। जब आप इसको पूरा लाइव देखेंगे और recipe को एंड तक ज़रूर देखेंगे तो सेम टू सेम ऐसी ही recipe आपकी भी बनने वाली है। eid आने वाली है और eid में क्या बनती है, क्या कहा, सेवइयाँ। जी हाँ, सेवइयाँ, शीर खुरमा बनता है, बहुत तरीके की सेवई बनती है, लेकिन जो बेसिकली एक मेन सेवई होती है ना, जिसका स्वाद बहुत ही लाजवाब होता है, वो होती है kimami sewai, जो स्पेशली eid पे ज़रूर बनती है। तो बस आज उसकी recipe आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। देखिए, डेढ़ कप पानी ले लिया है मैंने एक बर्तन में, डेढ़ कप पानी ले रही हूँ और उसमें एक कप यहाँ पे मैं चीनी डाल रही हूँ। आप कटोरी से ले रहे हैं तो डेढ़ कटोरी पानी ले लीजिए, एक कटोरी चीनी डालिए। रेशियो का ध्यान रखिएगा। और हमको कोई चाशनी एक तार, दो तार, तीन तार की नहीं बनानी है, सिर्फ चीनी मेल्ट हो जाए तब तक का पकाना है। अब कुछ चीज़ें और डाल देते हैं। यहाँ डाला केसर। भाई सेवई बन रही है, eid की बात है और मीठा बने, केसर, चीनी, इलायची ये सब ना जाए तो कमी लगती है ना। अब यहाँ पे मैंने क्रश की हुई, अच्छे से कुटी पिसी हुई, यहाँ पे मैंने हरी इलायची डाल दी है। जो नॉर्मल इलायची होती है ना, वही बड़ी वाली नहीं, छोटी वाली हरी इलायची। अच्छे से इलायची को डाल दिया। और यहाँ लिया है मैंने कलर मिस्ट का, मैं ब्रांड इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि अच्छे ब्रांड का जेल कलर लिया है, ऑरेंज कलर। केसर का भी कलर आएगा लेकिन मैंने इसी स्टेज पे डाल दिया। एक दो बूंद डालना है सिर्फ, और आपके पास जो कलर हो आप वो डाल सकते, बट अच्छे ब्रांड का डालिएगा क्योंकि अल्टीमेटली हमारी फैमिली खाएगी, हेल्थ भी इम्पॉर्टेंट है इसलिए। और इसको एक अच्छा बॉयल आ गया, देखिए चीनी मेल्ट हो गई, बस इसका काम तो हो गया। अब मैं क्या करूँगी, इसका गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया, इसको नॉर्मल साइड करके रख दूँगी। अब आ गई हूँ अपनी कढ़ाई की तरफ। अब सेवई बनने रही है भाई, देसी घी तो लगेगा ही। अब आप कहेंगे देसी घी, खीर में भी देसी घी, अब चीज़ क्या करे, घी ही ऐसी चीज़ है जो स्वाद कई गुना ज़्यादा बढ़ा देता है और शाही वाला जो एक टेस्ट होता है वो ला देता है। तो दो चम्मच मैंने यहाँ पे देसी घी ले लिया है, प्योर देसी घी की बात कर रही हूँ, रिफाइंड वगैरह मत यूज़ करिएगा, देसी घी लेना है। और इसमें हमको क्या करना है, सबसे पहले कुछ ड्राई फ्रूट्स। kimami sewai जो होती है उसमें देसी घी, ड्राई फ्रूट्स, इन सब का बहुत ज़्यादा मेन रोल होता है, इसीलिए इस सेवई को बहुत ज़्यादा रिच बोला जाता है, शाही बोला जाता है, लाजवाब बोला जाता है। तो देखिए मैंने अच्छे से लच्छों में कटे हुए, जो लंबे लंबे कटे हुए यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स, इसमें क्या क्या है मैं बता देती हूँ। इसमें है पिस्ता, काजू, बादाम, ये तीन चीज़ें हैं। बहुत हल्का सा रोस्ट करना है, जलने नहीं चाहिए, घी रोस्ट करना है इनको, बस बहुत हल्का सा, मान लीजिए आप बीस तीस सेकेंड ही करेंगे, बस उतना ही। इतना करके इनको क्या कर लेंगे, साइड करके रख लेंगे, जलाना नहीं है। मैं फिर से बोलूँगी, हल्का सा रोस्ट करना है जिससे इसमें अच्छी स्मेल आ जाए और इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाए। उसके बाद इसको निकाल लेंगे एक बर्तन में।
और बचे हुए घी में हम क्या कर रहे हैं, यहाँ मैंने डाली है चिरौंजी, बहुत थोड़ी सी आधा चम्मच ही डाली है, साथ साथ गरी का बुरादा डाला है लच्छो मतलब, और उसके साथ साथ किशमिश डाली है। तो देखिए अब यहाँ पे और जल्दी हाथ चलाने हैं। मैंने यहाँ गैस का फ्लेम बंद कर दिया था क्योंकि नारियल जो होता है बहुत जल्दी जल जाता है, तो हमें जलाना नहीं था। और देखिए नारियल ने क्या किया, सारा घी एब्जॉर्ब कर लिया किशमिश और इसने। अब मैं पूरा निकाल दूंगी, थोड़ा सा घी बचा था उसमें एक सवा चम्मच और घी ऐड कर देंगे, क्योंकि अब इसी पैन में इसी घी में हमको क्या करनी है, अपनी सेवइयाँ भूननी है। अब ये वर्मीसिली वाली नहीं लेनी है, किमामी सेवई में ये बारीक लंबी वाली जो सेवई आती है ना, बिल्कुल पतली वाली, ये आपको ईजिली किसी भी ग्रॉसरी शॉप पे मिल जाएगी। ये वाली सेवई का इस्तेमाल करना है। तो बस इनको घी में अच्छे से हमको रोस्ट करना है। अगर ये टूट भी जाए तो कोई इशू नहीं है, क्योंकि उलटते पुलटते हुए अदरवाइज़ हम सारी तरफ से नहीं भून पाएंगे। घी को अच्छी सी ये एब्जॉर्ब करेंगी अच्छे से और इसमें बहुत अच्छी सी खुशबू आ जाएगी, हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का सा करना है। जैसे ये हल्की सी फ्राई हो जाएंगी उसके बाद हम अपना आगे का काम इसमें करेंगे, लेकिन पहले हमको इसको अच्छे से रोस्ट करना है। तो बस छोटी छोटी सी चीज़ें हैं, परफेक्ट बनाने के लिए टिप्स देती जा रही हूँ, ध्यान से सुनिएगा। और रोस्ट करने के बाद गैस का फ्लेम लो ही है और जो हमने पानी बना के रखा था अपना चीनी का, वो पूरा इस स्टेज पे हमको इसमें डाल देना है और अच्छे से इसको मिक्स कर देना है। इलायची थी, केसर है, चीनी हो गई, ये सारी चीज़ें जैसे जैसे इस सेवई के साथ कुक होंगी, सेवई हमारी बिल्कुल बढ़िया से पक जाएगी, अच्छी सॉफ्ट हो जाएगी, कलर बहुत रिच आ जाएगा। अब हमको इसको तब तक पकाना है जब तक ये पूरा पानी एब्जॉर्ब ना हो जाए, मतलब पूरा ड्राई ना हो जाए ये, हमको तब तक इसको हमको पकाना है। तो मैंने आपको बता दिया आपको कब तक इसमें कुकिंग करनी है, कब तक कुक करना है, जब तक ये पूरा पानी अच्छे से अभी इसमें बॉईल आने देंगे और धीरे धीरे बीच बीच में एक दो बार चलाते चला देंगे तो एक कलर बहुत अच्छा आ जाएगा। देखिए पानी काफ़ी एब्जॉर्ब हो चुका है, लेकिन अभी भी पानी है, तो हमको पनियल नहीं करनी है, हमको एक शाही वाली मैंने बात दी वो बनाना है। ये मेरी दे, हमारी देसी भाषा है यूपी की, इसलिए मैंने बोला कि पनियल नहीं करनी है कोई चीज़, हमको अच्छी सी रखनी है। तो देखिए बीच बीच में मैंने चला दिया था इसको दो से तीन बार और लो फ्लेम ही रखना है। काम को धीरे धीरे करेंगे तो बहुत अच्छा हो जाता है। लो फ्लेम पे पेशेंस रखते हुए इसको करना है। देखिए पानी अच्छा एब्जॉर्ब हो चुका है अभी और ये पूरी जूसी है सेवई और देखिए अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है और कलर कितना अच्छा आ चुका है। और अब ये धीरे धीरे क्या करेगी, घी छोड़ेगी। जब पानी सूख जाएगा ना, जो घी था ये जब किनारों पे आपको एक चमक दिखेगी ना, देखिए मैं आपको और अच्छे से ऊपर से दिखाती हूँ, तब आपको क्या करना है, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा एक डेढ़ चम्मच के करीब खोया मावा यानी कि ऐड किया है। अब कुछ लोग बोलेंगे मावा ना हो तो इस खीर में मावा पड़ता ही पड़ता है इस सेवई में। अगर मावा ना हो तो आप मेरे चैनल पे उधोटा की recipe देख लीजिए, लीजिएगा। उसमें मैंने एक गिलास नॉर्मल टोन्ड मिल्क से आपको मावा बनाना बताया है। तो वो वाला मावा इस स्टेज पे आप यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल सेम आपको इफ़ेक्ट देगा, टेस्ट देगा। अब यहाँ पे जो हमने गरी का बुरादा, किशमिश, सारे ड्राई फ्रूट हम डाल देंगे। थोड़े से ड्राई फ्रूट बचाऊंगी, वो बाद में बताऊंगी किस लिए। ड्राई फ्रूट को अच्छा सा मिक्स कर देंगे और देखिए अभी इसी स्टेज पे ये बहुत ज़्यादा टेम्पटिंग लग रही है। मन कर रहा था ये जल्दी से बन जाए, जल्दी से मैं सर्व करूँ और फटाफट से इसका भोग लगा दूँ। इतनी ज़्यादा अच्छी स्मेल आ रही थी घर में इसको बनाने के बाद। और इसका जब ये फाइनल लुक था ना, देखिए पानी बिल्कुल भी नहीं है, पैन इसने तला बिल्कुल छोड़ दिया, घी है जितना इसमें इसने सेवई भूनने में एब्जॉर्ब किया था वो सारा रिलीज़ कर दिया। और अब इसको क्या कर लेंगे, एक प्लेटिंग करेंगे इसकी अच्छी सी। आप चाहे तो अपने किसी भी तरीके से कर सकते हैं, लेकिन सेवई बना रहे हैं eid special तो कुछ ख़ास तरीके से करने चाहिए और इसको बेसिकली इसी तरीके से किया जाता है। तो सबसे पहले मैंने क्या किया है, कोई भी आप बर्तन ले लीजिए, उसमें पूरी एक लेयरिंग आपकी जो भी सेवई की है अच्छे से इवनली डिस्ट्रीब्यूट करते हुए लगा देनी है। और इसके ऊपर जाएगी फिर एक और मेन चीज़, ये है मावा खोया। मैंने इसको खोए को अच्छे से भून लिया था ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद इसकी एक पतली सी लेयर देखिए स्पून से फैलाते हुए इस पूरी सेवई के ऊपर लगानी है, चारों तरफ लगानी है, बहुत अच्छे से लगानी है ताकि बहुत अच्छा इसका डिस्ट्रीब्यूट हो जाए, एक लुक बहुत अच्छा आ जाए। और उसके बाद हमारे जितने भी ड्राई फ्रूट थे वो अच्छे से इस पे गार्निशिंग करते हुए लगाने हैं। मतलब इसमें खोया भर भर के हैं, ड्राई फ्रूट भर भर के हैं, घी भी है, तो भाई स्वाद तो होगा ही ना। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, eid में ज़रूर बनाइएगा। आप eid नहीं भी मनाते हो तो भी इसको ज़रूर ट्राई करिएगा अपने बच्चों के लिए, अपने परिवार के लिए। ये recipe सभी के लिए है और हर धर्म को अपनाना चाहिए, इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम अपने बच्चों को भी हर तरीके का कल्चर सिखाएं, कुछ भेदभाव ना रखें, बस इसी भावना के साथ। I hope आप सबको ये recipe पसंद आई होगी। बहुत स्पेशल, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनती हैं ये सेवइयाँ, बहुत ख़ास होती हैं ये इस आ, महीने के लिए। तो देखिए इनको जब आप प्लेटिंग करेंगे, किसी को देंगे किस, तो उसमें मावा भी आएगा और इसका अंदर से रिच लुक जो होता है ना, और स्वाद के तो क्या ही कहने। तो आशा करती हूँ आप सभी को मेरी ये recipe पसंद आई होगी, और पसंद आई हो तो ज़रूर बताइएगा आप इस recipe को कौन से शहर से देख रहे हैं और आप इसको कब बनाने वाले हैं। बाय बाय, राधे राधे आप सभी को।